सो हे मेरे भाई लोग, कैसे हो आप सभी लोग? Welcome back to another episode of Ark Survival Evolved mobile. तो देखो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप, आप अपने डायनो को कलर कर सकते हो। मतलब कि भाई कलर हुए डायनो भाई काफ़ी सही दिखते हैं और प्रो वाले फीलिंग देते हैं। तो चलो भाई आज के इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ। तो पिछले एपिसोड में हमने क्या किया था, पिछले एपिसोड में मतलब पिछले वीडियो में हमने टॉप एट डायनोज की बात की थी एंड हमने यहाँ पे कैस्ट्रॉइड को पकड़ा था, तो जो कि अपने बहुत काम आने वाला है। मतलब थोड़ी थोड़ी देर में ये अपने को बीवर डैम्स बना के देगा एंड उससे काफ़ी ज़्यादा सीमेंटिंग पे सिलिका पर्ल्स, रेयर फ्लावर्स और भाई वुड मिलेगा अपने को, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। एंड पिछले एपिसोड में मतलब वीडियो में ये चीज़ बनाई थी मैंने एकेटिना का फार्म। ये काफ़ी ओपी काम करता है, मतलब बहुत ओपी काम करता है। इसके इन्वेंट्री में हमेशा भाई हंड्रेड हंड्रेड सीमेंटिंग पेस्ट आपको मिलती जाएगी। तो इससे आप भाई काफ़ी सारे सीमेंटिक पेस्ट फार्म कर सकते हो और ऑर्गेनिक पॉलीमर को फार्म कर सकते हो। तो ये काफ़ी बढ़िया है, मतलब नेक्स्ट लेवल है। तो चलो भाई आज का वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आपने subscribe नहीं किया subscribe कर दो और वीडियो को सपोर्ट करने के लिए वीडियो को like ठोको। और देखो आप अगर बोल रहे होंगे कलरफुल डायनोस की बात करें तो देखो वो ऐसे मतलब दूसरी तरीके से भी अपन ला सकते हैं, मतलब कि डंजन से। तो देखो यहाँ पे मेरे पास काफ़ी सारे डंजन के इम्प्लांट्स हैं, मैं सोच रहा हूँ अभी किसको लूँ, मतलब किसको रिसरेक्ट करूँ आपको दिखाने के लिए कि इससे भी भाई कलरफुल डायनोज आ सकते हैं। रेक्स को तो हम कर नहीं सकते क्योंकि वो सिर्फ ऑब्लिक्स पे ही रिस्पॉन्ड होते हैं। तो चलो मेगाथीरियम को कर लेते हैं। तो ये लास्ट में रखेंगे, मतलब ऐसे भी आप कलरफुल डायनोज को क्रिएट कर सकते हो, मतलब ऑलरेडी वो क्रिएटेड ही होते हैं। एंड उसको अगर क्रिएट करना है तो आप टेक केबल प्रोसेसर की मदद से कर सकते हो, उसको एलिमेंट देके, मतलब ये देके आप उसको एरी में कन्वर्ट कर सकते हो। अगर आपने वो वीडियो जाके नहीं देखा है तो फटाफट जाओ एंड चेकआउट कर लेना, ठीक है। अपने चैनल पे है तो अवेलेबल है, तो ज़रूर से कर लेना। तो उसके पहले देखो सबसे पहली चीज़ आपको चाहिए होगा भाई मोटल एंड पिस्टल, मतलब किसी भी को कलर करना होगा तो। एंड उसके लिए अपने को थोड़ा स्टोन चाहिए एंड थोड़ा हाइट चाहिए ताकि हम मोटल पिस्टल को क्राफ्ट कर सके। एंड ये भाई दस लेवल के अंदर ही खुल जाती है, मुझे एग्जैक्ट लेवल नहीं पता बट हाँ खुल जाती है। तो चलो इसको फटाफट बनाते हैं एंड क्राफ्ट करते हैं एंड इसको प्लेस करते हैं। सबसे पहली चीज़ आपके पास एशियन टेम्पर होनी चाहिए। अब वो कैसे मिलेंगे, स्टोन पिकअप करो, आर्टिफैक्ट ट्रिब्यूट करो, या फिर तो भाई अपने डेली चैलेंज कंप्लीट करो, मतलब डेली परसूट आते हैं वो कंप्लीट करो, उससे आपको थोड़े बहुत एंशिएंट टेम्पर मिल जाएंगे जिससे आपका गुजारा हो जाएगा। तो आपको सिंपली इसको ओपन करना है, एशियन टेम्पर टैप करना है और क्रश करना है। थोड़े बहुत करोगे तो चलेगा, ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं मेरी तरह, क्योंकि मैं अमीर हूँ गेम में, बाकी तो पता ही है आपको। एंड आपको फिर जाना है यहाँ पे एंड उससे एक और चीज़ पहले करनी है, उसके बाद हम कर लेंगे। लेकिन सबसे पहले तो चलो चलते हैं अपने कहाँ पे चलते हैं, मुझे याद नहीं इसका नाम मैंने क्या रखा था, इस चीज़ का मैंने नाम रखा था बट मेरे को याद नहीं आ रहा है। वो ब्रीडिंग पेन बोल सकते हो इसको। तो हाँ ये मेरा ब्रीडिंग पेन है, छोटा सा प्यारा सा। एंड यहाँ पे आपको आ जाना है आपके ब्रीडिंग पेन में। एंड देखो भाई आ, कलर करने के ऐसे तरीके नहीं होते, आ, दूसरे भी तरीके होते हैं। म्यूटेशन, तो देखो आप म्यूटेशन निकाल के कलर कर सकते हो। पहली पहला तरीका भाई सबसे लेजिट तरीका, आप म्यूटेशन निकाल के आप कलर कर सकते हो डायनोज को, मतलब आपको ऑटोमेटिकली रैंडमली कलर मिल जाएंगे। फेरामोन दे के भी कर सकते हो, तो आप बस गेम सेव करो फिर वो करना, तो आपको डेफिनेटली कलर मिल जाएगा, मतलब हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। आप ऐसे करोगे तो बस आपको फेरामोन यूज़ करेंगे। तो ये बी बेरी भी मेरा भाई थोड़ा बहुत म्यूटेशन वाला है, मतलब रैंडम कलर निकल गया था सबसे पहले मेरे को। एंड डोडो की बात रही तो यहाँ पे भी मेरे पास था, बट मैंने उसको मार दिया बिकॉज क्योंकि वो लो स्किल का था। एंड मैं अभी इसकी स्केल बढ़ा रहा हूँ भाई। देखो सोलो में बहुत प्रॉब्लम है, मतलब स्केल बढ़ाने के लिए उनको ब्रीडिंग टाइम करो, फिर उसको बड़ा होने दो, पूरी गेम चालू रखनी पड़ती है। मल्टीप्लेयर में तो क्या है भाई, बड़े हो जाते हैं डोडो, कोई बात नहीं, दिक्कत की बात नहीं आती, बट हाँ वही चीज़ है। एंड मेरे पास सब एग्जाम्पल दिखाने के लिए कि म्यूटेशन कैसे निकलते हैं, तो मेरे पास सब आरजी के अंडे हैं जो कि मैंने फर्टिलाइज करे हुए कर, करके रखे थे। एंड उनमें से आई गेस म्यूटेशन वाले पक्के से निकलते। देखो फेरामोन का यूज़, मतलब गेम सेव का यूज़ अंडे को हैच करने से पहले मत करना, ब्रीडिंग से पहले करना, कि क्योंकि क्योंकि इसमें फिक्स होता है कि यही चीज़ आने वाली है, ठीक है। तो ये देखो मैं इसके पंख में कलर म्यूटेशन है, तो ऐसा आप कर सकते हो। देखो ये कलर है सैन कलर, वैसे ओरिजिनल कोई किसी डायनो में मिलता नहीं है आपको, वो है ही नहीं, वो म्यूटेशन में मिल सकता है। तो देखो ऐसे आप किसी डायनो को कलर कर सकते हो ब्रीडिंग करवा के। तो ये पहली चीज़ है। सेकेंड चीज़, यहाँ पे मेरे पास एक और दो तीन गीगा के अंडे भी थे। ये देखो दो गीगा के अंडे मेरे पास, जो कि काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। बाकी स्पाइनो का एक है और पेट पीटी का एक है, बाकी सारे आरजी के। तो लेते गीगा का अंडा एंड मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे क्या करना है, मतलब कलर कैसे करते हैं। तो उससे पहले आपको एक और चीज़ करनी होगी, आ, एक सेकेंड, मैंने ग्रिफिन को भी यहाँ पे थोड़ा बहुत मीट दे दो, ग्रिफिन को भी कलर करेंगे, रुको थोड़ा सा। एंड उससे पहले अपने को एक और चीज़ खरीदनी होगी, या फिर आप क्राफ्ट भी बना कुक कुकिंग भी कर सकते हो, मैं आपको दिखा दूंगा, ठीक है, कैसे करते हैं। एंड यहाँ से आपको ये परचेस करना है डाई स्टूडियो, आप कलर बना भी सकते हो, डोडो पे सब अवेलेबल है, ठीक है। कलर कैसे बनाए, टिंटो बेरी डालो, कारकोल डालो, फिर कुकिंग पॉट पे बना लो कलर, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा सिंपल होते हैं। तो चलो यहाँ से थोड़े बहुत कलर परचेज कर लेते हैं, थोड़े बहुत कौन सा कलर करें याद नहीं आ रहा है, रेड कर लेते हैं एक थोड़ा बहुत, ठीक है। और करते हैं ब्लू कर सकते हैं, लेकिन ब्लू को रहने दो फिलहाल। एग्जाम्पल एग्जाम्पल के लिए मैं आपको रेड कलर से कर, कर सकता हूँ, ठीक है। यहाँ पे लेते हैं किसी बंदे को, आ, गीगा गीगा ही सही रहेगा क्या, मतलब गीगा को अगर करेंगे तो ब्लू भी ले लिया है, ठीक है। और चलो आ, ये अपना गीगा भाई, बाप रे फोर्टी फाइव लेवल का, ये कितना बड़ा है, बट बट बच्चा इतना बड़ा है भाई। इसको फॉलो करवा के मॉनिटरिंग ऑफ करके आप इसको पीछे लेके आते हैं। और देखो अभी गीगा के बच्चे को आप अगर मतलब निकालते हो ना सोलो में, तो उसको खाना आपको देना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि ये बंदा बड़ा होने में काफ़ी दिन लगाएगा, मतलब रियल लाइफ के काफ़ी ज़्यादा दिन लगाएगा, क्योंकि ये बंदा हद से बाहर है, मतलब छोड़ दो। तो सबसे पहले तो भाई इसको थोड़ा बहुत खाना दे देते हैं भाई, ये ले भाई तीन मीट ही ले रहा है। देखो इसकी थोड़ा वेट कैपेसिटी, फूड कैपेसिटी कम होती है स्टार्टिंग में, फिर धीरे धीरे बढ़ेगी, फिर आपको दे, देना भी नहीं पड़ेगा एक टाइम में, जब बड़ा हो जाएगा, बेबी से असोल्डेंट हो जाएगा, तब आपको नहीं देना पड़ेगा। तो चलो इसका कोई कलर म्यूटेशन नहीं है, कुछ नहीं है, बस आपको सिंपली क्या करना है, कलर उठा के पोटेंटस पे डाल देना है, तो पोटेंटस उस कलर की हो जाएगी। तो रेड तो ऑलरेडी है ही गीगा, एंड हम इसको अभी ब्लू कर देते हैं। तो दे देखो भाई ऐसे आप अपने डायनोज को कलर कर सकते हो, इसको बड़ा होने दो, अब आप बोल रहे होंगे कि भाई इसके लिए तो भाई बेबी चाहिए, मतलब ऐसा नहीं है भाई बेबी चाहिए, आप बड़े डायनोस को भी कर सकते हो, लेकिन बड़े डायनोस पे कलर इफेक्ट थोड़ा सा कम होता है, तो वो भी हम करके दिखा देंगे, ठीक है। ये रहे बड़े डायनोस, ये अपनी विगली टफ है, तो हम विगली को कलर करेंगे। इसका कलर देख लो, ब्लैक एंड ब्राउन है, लाइट ब्राउन है, तो इसको हम देंगे रेड कलर, ठीक है। ओ इसके अंदर ये भी चीज़ है, आ, तो इसको उठा के ये देंगे, तो इसको कलर देते थे थोड़ा बहुत, और ये यूज़ आइटम करते थे। देखो इसका नीचे का देखो, फिर दिक्कत ये होती है बड़े डायनोस पे, आ, बच्चों बच्चे पूरे कलरफुल थोड़े हो जाएंगे, मतलब बड़ों को करोगे ना तो कोई पर्टिकुलर पार्टी होगा कलर होगा, मतलब ऐसा नहीं कि पूरा बॉडी आप कलरफुल कर सकते हो उसकी, ऐसे नहीं कर सकते, पर्टिकुलर पार्टी उसका कलरफुल होगा। जैसे कि अभी मैं ग्रिफिन पे करने वाला हूँ, अब ग्रिफिन पे कौन सा कलर सूट करेगा ये मुझे देखना पड़ेगा। शायद से इस पे सैन या फिर ब्लैक सूट करे, मैं इसको लग रहा है ब्लैक सूट करेगा, क्योंकि इसके देख अभी पहले तो देखना पड़ेगा कौन सा पार्ट कलर हो रहा है, ठीक है। तो गेम सेव करो फिर उसके बाद ही सब कुछ करो, क्योंकि वो एक रहती है सिक्योरिटी टाइप की, ठीक है। तो हम उठा के ब्लैक कलर डालते हैं, वैसे तो ब्लैक दिख तो नहीं रहा है, बट उसके पंख ब्लैक हो गए, जो कि काफ़ी बढ़िया दिख रहे हैं, मतलब एकदम से बढ़िया दिख रहे हैं। अभी सैन करूँगा तो भाई थोड़ा दिक्कत हो जाएगा। अब आप दूसरी पोटेंडर्स थोड़ी देर में खिला सकते हो, ऐसे तुरंत नहीं खिला सकते, तो थोड़ा वेट करते हैं एंड फिर इसको वापस खिलाते हैं और डार्क करने के लिए। तो चलो भाई इस, इसको कर देते हैं यूज़ वापस से, देखो और डार्क हो गए एंड लिटरली काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लग रहा है भाई। ये एक्सपेरिमेंट काम आ गया, मतलब मेरे को भी नहीं पता था कि मेरे ग्रिफिन पे ये ब्लैक विंग्स काफ़ी ज़्यादा सूट करने वाले हैं, तो ये तो मैं रखने वाला हूँ, ये कंफर्म हो गया, ठीक है। एंड लास्ट चीज़ कि आप कलरफुल डायनोस को और कौन से तरीके, देखो इतने ही तरीके, ज़्यादा तरीके हैं नहीं, म्यूटेशन वाला तरीका है एंड भाई आप फिर कलर कर सकते हो अपने डायनोस को। एंड थर्ड तरीका है ये इरी डायनोस का, तो आप डंजन से जाके उनके इम्प्लांट्स कर सकते हैं, कॉल कर सकते हो इन्वेंट्री में से, एंड फिर आपको करना है ये, तो इसके लिए आपको डंजन से एक्सेस करना पड़ेगा, फैसिलिटी की आपको वहाँ से भी मिल जाएगी एंड ऐसे भी मिल जाएगी। ये तो डोर के लिए ये अलग बात है, आपको डंजन को पता होगा। तो ये इसको अब इसको करते हैं रिसरेक्ट। अभी देखो ये बंदा पहले से ही कलरफुल होगा, मतलब उसके कलर ऑटोमेटिक, मतलब आरजीबी टाइप हो जाएगा पूरा का पूरा। देखो इसका बॉडी ब्लैक है, अभी इसका ये हाथ पे मुंह पिंक हो गया, थोड़ी देर में देखो पर्पल हो जाएगा, अभी देखो थोड़ी देर में लाल पीला नीला जो होना है हो जाएगा। तो ये काफ़ी बढ़िया रहते हैं, मतलब इनको आप कर सकते हो। तो होपफुली आपको गाइस आज का वीडियो समझ आ गया होगा कि कैसे आप अपने डायनोस को कलरफुल बना सकते हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर से कर देना सपोर्ट करने के लिए, एंड चैनल को सब्सक्राइब करना, डिस्कॉर्ड ज्वाइन करना मत भूलना, Nitrado के लिंक चेकआउट करना भी मत भूलना, डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, अपडेट कर दिया पूरा डिस्क्रिप्शन मैंने, ठीक है। सो यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी अपनी सीरीज आने वाली है हाउ टू टेम वाली, ठीक है, तो उस पर भी ज़रूर से सपोर्ट दिखाना, ठीक है। इसका भी एक एपिसोड आ जाएगा अपना जो भी कंटिन्यू सोलो सर्वाइवल का है। तो या मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। पिछला एपिसोड नहीं देखा तो ज़रूर से चेकआउट कर लेना। तो चलो guys, have a great day and good bye.